Hello friends, cooking with passion में आपका स्वागत है। आज हम खिचड़ी बनाएंगे साबूदाने की, बिल्कुल खिली हुई। देखें आप कितनी प्यारी बनी हुई है। इसका साबूदाना बिल्कुल खिला खिला है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। जैसे भंडारे में बनती है ना स्टीम करके, हम वैसे ही बनाएंगे। सबसे पहले मैंने साबूदाने को दो घंटे के लिए भिगो के रख दिया था। इसके बाद मैंने इसमें सेंधा नमक डाल के इसको मिक्स कर दिया है, जिससे नमक का टेस्ट इसमें चला जाएगा। और इसके बाद मैंने आलू को अच्छे से वॉश कर लिया है, इनको मैंने कट कर लिया था। आप आलू को बॉईल करके भी बना सकते हो। मैंने आलू को ऐसे ही तल के बनाऊंगी। इसके बाद मैंने कढ़ाई में ऑयल लिया है, ज़ीरा डाल दिया है। इसके बाद मैंने मूंगफली के दाने डाल दिए हैं। मूंगफली के दाने पहले इसलिए डाले हैं क्योंकि ये अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे। यदि मैं मिर्च पहले डाल देती तो मूंगफली के दाने जो हैं वो कच्चे रह जाते। इसके बाद हरी मिर्च डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे इसको। और मैंने तो सेंधा नमक डाल दिया है। हमने साबूदाने में भी सेंधा नमक डाला है और मिर्च में भी डाल दिया है और थोड़ा सा आलू में डाल देंगे, जिससे सभी के अंदर नमक का फ्लेवर अच्छे से चला जाएगा। इसके बाद जो आलू थे जो मैंने वॉश किए थे उनको कढ़ाई में डाल दिया है। इनको अच्छे से हम फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, ये साबूदाना की खिचड़ी हम स्टीम करके बनाएंगे, जिससे ये खिली हुई बनेगी। जैसे भंडारे में मिलती है ना, बिल्कुल वैसे ही उसका टेस्ट बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैंने इसको भी आज ऐसे ही बनाया है। इसमें थोड़ा सा नमक डाल दिया है और इसको मिक्स कर दिया। देखिए फ्रेंड्स, ये आलू जो है वो हमारे फ्राई हो गए हैं। थोड़ी देर और फ्राई करेंगे। टमाटर डाल दिए हैं मैंने। टमाटर डालना ऑप्शनल है, यदि आपको इसका टेस्ट पसंद नहीं हो तो आप इसको स्किप कर सकते हो। इसके बाद हम इसको चलाते हुए अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसके बाद जो थाली थी मैंने उसमें जो साबूदाना था उसको डाल दिया है। इसको अच्छे से फैला दूंगी क्योंकि हम इसको स्टीम करके बनाएंगे, इसलिए मैंने कढ़ाई में नहीं डाला है। कढ़ाई में डालेंगे तो ये चिपक सकता था, इसलिए हम इसको बिल्कुल खिली हुई बनाएंगे खिचड़ी, इसलिए इसको मैंने कढ़ाई में नहीं डाला है। और हम जो भाप होती है उस पर बनाएंगे, तो इसलिए अब मैं इसको अच्छे से मिक्स कर दूंगी। और उधर मैंने पानी को गर्म होने के लिए रख दिया है, जिस पे मैं ये थाली रख दूंगी। ये पानी गर्म हो रहा है। अब इस पे हम ये थाली है इसको रख देंगे, जिससे इसमें इसकी भाप अच्छे से जाए और ये अच्छे से पक जाए। इसको हम ढक देंगे और इसको पकाने में हमें पंद्रह से बीस मिनट लग जाएंगे, क्योंकि इसमें यदि आपके पास जाली वाली थाली हो तो आप उसमें डाल दे तो और जल्दी बन जाएगी, लेकिन मेरे पास नहीं थी इसलिए मैंने इसी में रख दिया है। एक बार मैंने भंडारे में ये स्टीम करी हुई खिचड़ी खाई थी, तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी ट्राई करूं। और फ्रेंड्स, जब मैंने बनाई ये और इसको मैंने खाया तो सच्ची में जैसा मैंने वहाँ पे खाई थी ना वैसे ही इसका टेस्ट आया।
अब हम बीच बीच में इसको चलाते रहेंगे, फिर ढक देंगे। और फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स ज़रूर करें कि आपको मेरी रेसिपी कैसी लग रही है। इसके बाद मैंने इसमें धनिया डाल दिया है और इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी लग रही है, बिल्कुल खिली हुई है। अब हम इसको अच्छे से चलाते रहेंगे बीच बीच में। फिर से मैंने ढक दिया है। अब हरा धनिया डाला था, इसलिए मैं इसे पाँच मिनट और कुक करूँगी, जिससे धना जो था वो अच्छे से पक जाएगा। अभी हमारी स्टीम करके बनाई हुई खिचड़ी कंप्लीट हो चुकी है। अब हम इसको बाउल में ले लेंगे और इसको बनाने में टाइम तो लगता है, लेकिन खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है और ऑयल का भी कम यूज़ करते हैं, जिससे हेल्थ के लिए भी अच्छी होती है, क्योंकि हम ऑयल जितना हो सके उतना कम खाने की कोशिश करते हैं। तो आप ज़रूर बनाएं इसे। और देखिए फ्रेंड्स, कितनी प्यारी है, खिली हुई है बिल्कुल, साबूदाना चिपका हुआ नहीं है, आलू अलग है, साबूदाने अलग-अलग हैं। और अब हम इसको प्लेट में लेकर सर्व करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.